Hello friends, Divine Lights Association team के geography quiz segment part 2 में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, ये है आपका एस सेगमेंट का आखिरी पार्ट जो हम आपको दे रहे हैं। कल हमने पार्ट 1 पढ़ा था और आज हम आखिरी पार्ट 2 पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जैसा कि हमने आपको बताया था कि ये जो सेगमेंट है वो यूपीएससी और अदर एडमिनिस्ट्रेटिव exams जैसे कि भाई आपका पीसीएस लीजिए या फिर आपका पीएससी के जो exams होते हैं डिफरेंट स्टेट्स में वो ले लीजिए, इन सभी के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट होगा आपका ये। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। ड्रेनेज पैटर्न के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है सही स्टेटमेंट, जब कोई नदी पहाड़ों से उत्पन्न होकर हर दिशाओं में बहती है तो ऐसे में उसके ड्रेनेज पैटर्न को रेडियल कहा जाता है। किस नाम से जानते हैं हम? रेडियल। रेडियल पैटर्न कब होगा? जब कोई नदी पहाड़ से उत्पन्न हुई और वो हर दिशाओं में बह रही है तो क्या होगा? रेडियल। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट, जब नदियों की प्राथमिक सहायक नदियां एक दूसरे के समानांतर बहती हैं और द्वितीय सहायक नदियां उन्हें समकोण पर जोड़ती हैं तो उस पैटर्न को ट्रेलिस कहा जाता है। ठीक, क्या होता है जबकि पहले जो प्राथमिक सहायक नदियां हैं वो नदी के समानांतर बहेंगी, ठीक है, और जो द्वितीय सहायक नदियां हैं, जो अन्य सहायक नदियां हैं वो क्या करेंगी, सहायक नदियों को, जो प्राथमिक सहायक नदियां उनको प्लस और ये जो नदी है मेन नदी उसको समकोण पे जोड़ेंगी, तो क्या होगा, कौन सा ड्रेनेज पैटर्न आएगा? ट्रेलिस। ठीक है, तीसरा, ऐसे ड्रेनेज पैटर्न जो पेड़ की शाखाओं जैसा दिखता हो उसे डेंड्रेटिक पैटर्न कहा जाता है। अच्छा, एक ड्रेनेज पैटर्न ऐसा भी होता है जो पेड़ की शाखाओं की तरह दिखता है, उसको हम क्या कहते हैं? डेंड्रेटिक पैटर्न। ठीक है, नेक्स्ट, सिंधु नदी के प्राथमिक सहायक नदियां कौन कौन सी हैं जिनको हम कहते हैं राइट बैंक रिवर, कौन कौन सी हैं? पहला है देखो काबुल नदी, दूसरा गोमल नदी और तीसरा है संगा नदी। कौन कौन सी? काबुल, गोमल, संगा। ठीक है, मतलब काबुल या काबुली वाला गाय के संग आया। ठीक, काबुली वाला गाय के संग आया, ऐसे आप याद कर लीजिए इसको, ठीक है। Next question, Indian regional navigation satellite के संबंध में सत्य कथन का चयन कीजिए। तो आंसर है जियो स्टेशनरी में Indian regional navigation satellite system के तीन सैटेलाइट्स हैं, जबकि जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में इसके चार सैटेलाइट्स हैं, ठीक है। I R N S S के जियो स्टेशनरी में कितने सैटेलाइट्स हैं? तीन हैं। और जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट सैटेलाइट्स में कितने हैं? चार, ठीक है। नेक्स्ट, भारत के किन क्षेत्रों में सर्दी में वर्षा होती है? आंसर है इसका पहला, उत्तर पश्चिमी भारत में, दूसरा अरुणाचल प्रदेश और असम में, तीसरा दक्षिणी प्रायद्वीप के उत्तरी भागों में, ठीक है। कहाँ कहाँ है? उत्तर पश्चिमी भारत में, अरुणाचल प्रदेश और असम में, और दक्षिणी प्रायद्वीप के उत्तरी भागों में। यहाँ पे, यहाँ यहाँ इन इन क्षेत्रों में क्या होता है, सर्दियों के टाइम पे भी वर्षा होती है। सर्दियों के टाइम पे सब रजाई में घुसे रहते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ, हम लोगों के यहाँ सोच भी नहीं सकता, हालांकि होती है कभी कभी जब बर्फ पड़ती है तो बहुत भयंकर वाली, लेकिन यहाँ पे सर्दी नहीं, सर्दी में बारिश होती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, मानसूनी वर्षा की विशेषताओं के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो सही स्टेटमेंट्स हैं, पहला, मानसूनी वर्षा काफी हद तक राहत या स्थलाकृति द्वारा नियंत्रित होती है। दूसरा, गर्मी के मौसम में बारिश में बहुत अधिक गिरावट आ जाने के कारण मिट्टी का क्षरण या कटाव होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट फंड के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला सही स्टेटमेंट, यह फंड म्यूचुअल फंड के समान ही होता है। दूसरा सही स्टेटमेंट, इस प्रकार के फंड का रजिस्ट्रेशन सेबी द्वारा ट्रस्ट के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, शुष्क पर्णपाती वन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो आंसर है पहला स्टेटमेंट, जैसे ही शुष्क मौसम शुरू होता है वैसे ही पेड़ अपनी पत्तियों को पूरी तरह से बहा देते हैं और जंगल घास के विशाल मैदान की तरह दिखाई देने लगता है, जहां पे नंगे पेड़ हों, ठीक है। नेक्स्ट, इस प्रकार के वन में तेंदु, पलास, अमलतास, बेल, एक्सलवुड, खाइर आदि वृक्ष पाए जाते हैं। कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? तेंदु, पलास, अमलतास, बेल, खाइर और एक्सलवुड। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जलोढ़ मिट्टी के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला सही स्टेटमेंट, जलोढ़ मिट्टी में पोटाश की मात्रा अधिक किंतु फास्फोरस की मात्रा कम पाई जाती है। ठीक है, पोटाश बहुत अधिक होता है और फास्फोरस बहुत कम होता है इस मिट्टी में। दूसरा, जलोढ़ मिट्टी प्रकृति में रेतीली दोमट मिट्टी से भिन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता वाले क्षेत्रों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? आंसर पीटी मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व के दक्षिणतम शहर का दर्जा किस शहर को दिया गया है? हाल ही में विश्व के दक्षिणतम शहर का दर्जा किस शहर को दिया गया है? आंसर पुएर्टो विलियम्स। किसको दिया गया है? पुएर्टो विलियम्स। ये कहाँ पे स्थित है, कौन से देश में? ये अगर आपसे पूछा जाता है तो इसका आंसर होगा चिली। ठीक, चिली। चिली की राजधानी क्या है? सांटियागो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, यूरेनियम के भंडार कहाँ कहाँ पाए जाते हैं भारत में? ठीक है, आंसर है सिंहभूम थ्रस्ट बेल्ट, मेघालय के महादिक बेसिन में। ठीक है, पहला सिंहभूम थ्रस्ट बेल्ट में, ये कहाँ पे पड़ता है? झारखंड में। इसकी ये जो यूरेनियम, यूरेनियम का भंडार है, इसकी खोज 1951 में की गई थी। ठीक है, सिंहभूम थ्रस्ट बेल्ट। अब दूसरा है आपका मेघालय का महादिक बेसिन। तीसरा आंध्र प्रदेश का कडप्पा बेसिन, यहाँ पे भी यूरेनियम पाया जाता बहुत ज्यादा। और चौथा है कर्नाटक का भीमा बेसिन, यहाँ पे भी यूरेनियम का भंडार बहुत ज्यादा पाया जाता है। कौन कौन से बड़े भंडार हैं भारत में? पहला तो है सिंहभूम थ्रस्ट बेल्ट, ये पड़ेगा कहाँ पे? झारखंड के जादूगोड़ा जिला है एक, वहां पे पड़ेगा। ठीक, इसकी खोज कब की गई थी? 1951 में। सबसे पुराना यूरेनियम भंडार है ये।
दूसरा है आपका मेघालय का महादिक बेसिन, तीसरा आंध्र प्रदेश का कडप्पा बेसिन और चौथा बड़ा भंडार है यूरेनियम का कर्नाटक का भीमा बेसिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, खेलो इंडिया कार्यक्रम के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला सही स्टेटमेंट, यह केंद्र सरकार की योजना है, बिल्कुल ठीक है। दूसरा सही स्टेटमेंट, इस योजना के तहत प्रत्येक खेल के अलग-अलग स्तरों के प्रतिभाशाली विद्यार्थियों की पहचान करके उन्हें आठ वर्षों तक के लिए पांच लाख रुपए सालाना की वित्तीय सहायता राशि दी जाती है। मतलब कि आठ वर्ष के लिए दिया जाता है पांच लाख रुपए, मतलब मेरे समझ में जो आ रहा है हम आपको बता रहे हैं, अगर एक वर्ष में पांच लाख आप देते हैं, आठ, आठ साल में देंगे तो चालीस लाख रुपए हो जाता है। ठीक है, ये हुआ इसका मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में खोजे गए विशेष प्रकार के खनिज कौन-कौन से हैं, ये आपको बताना है। तो हम बता रहे हैं आपको, पहला है एल्मनाइट, दूसरा है सिलिमानाइट, तीसरा है जिरकन और चौथा है मोनोजाइट। कौन-कौन से खनिज हैं? एल्मानाइट, सिल्मानाइट, जिरकन और मोनोजाइट। ठीक है, ये विशेष खनिज हैं। ठीक, रेयर मिनरल्स जिन्हें बोला जाता है। रेयर मिनरल्स कितने होते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है अगर आपसे पूछा जाता है तो इसका आंसर होगा सेवनटीन। कितनी होती है? सत्रह। ठीक है, तो दोस्तों इस सवाल और इसी जवाब के साथ हमारा Geography का ये पार्ट 2 भी यहीं पे खत्म होता है, है ना। अब हम आपसे नेक्स्ट सेगमेंट में मिलेंगे, लेकिन तब तक के लिए हमें आपसे इजाजत लेनी होगी ताकि हम आपके लिए नेक्स्ट सेगमेंट ला पाएं, है ना। तो दोस्तों इसी बात के साथ, इसी रिक्वेस्ट के साथ हम आपसे एक और रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक जरूर से जरूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा, my most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरे डिवाइन लाइन्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।